मित्रों, दोस्तों एंड फ्रेंड्स, आज मंगलवार की शाम DialogueWithProfNirmalGupta में आप सभी का दिल से सादर अभिवादन, खुशामदीद एंड वेलकम करता हूँ। विषय पर आने से पहले हमेशा की तरह एक महत्वपूर्ण डिस्क्लेमर। पहला, हमारी किसी भी चर्चा का एक भी शब्द किसी भी पार्टी विशेष अथवा विचारधारा से कोई सरोकार न तो रखता है और ना ही कभी रखेगा। दूसरा, हमारी हर एक चर्चा सिर्फ और सिर्फ हमारे पवित्र संविधान के बारे में शांतिपूर्वक तरीकों से भारत के नागरिकों में जागरूकता पैदा करने और आज के सोशियो पॉलिटिकल एनवायरनमेंट को एनालाइज करने का एक निष्पक्ष और निश्चल प्रयास पर है। पिछले हफ्ते शुक्रवार 7 सितंबर की शाम नागरिकों के मौलिक अधिकारों की सीरीज के भाग 5 में हमने नागरिक स्वतंत्रता के अधिकारों के हनन तथा महत्वपूर्ण संवैधानिक संस्थानों द्वारा नागरिक स्वतंत्रता के अधिकारों की अनदेखी की चर्चा की थी और जाना था कि क्या हमारे देश में नागरिकों की समानता और स्वतंत्रता के अधिकार सभी को बराबरी से मिले हुए हैं या इन अधिकारों में भी भेदभाव होता है। शांतिपूर्वक और संवैधानिक तरीकों से इन अधिकारों को पाने के कुछ उपाय भी जाने थे। स्वागत है आप सभी का आज की चर्चा में, जिसमें हम सब मिलकर एक महत्वपूर्ण प्रश्न का उत्तर ढूंढने का प्रयास करेंगे। उस प्रश्न का जो उपजा है पिछले कुछ हफ्ते की 2-3 अभूतपूर्व घटनाओं से, जिन्हें आप चाहे तो मामूली बात कहकर खारिज भी कर सकते हैं और यदि बारीकी से देखें तो फिर गंभीर रूप से चिंतित होने के लिए भी मजबूर हो सकते हैं। हमेशा की तरह हम कोशिश करेंगे कि हमारे उत्तर आएं Collective Wisdom के प्रजातांत्रिक सिद्धांत को सर्वोपरि रख, बिना किसी पार्टी या विचारधारा के बहाव में बहकर। हाल ही में गुजरात हाईकोर्ट से प्रोन्नति पाकर पटना हाईकोर्ट के नवनियुक्त मुख्य न्यायाधीश ने समाचार पोर्टल को दिए गए एक इंटरव्यू में देश के प्रधानमंत्री की तारीफ में एक चौंका देने वाला वक्तव्य दिया। उन्होंने डंके की चोट पर कहा कि प्रधान देश के एक आदर्श और हीरो हैं, वे एक मॉडल भी हैं। दूसरी घटना है एक राज्य सरकार के जनसंपर्क विभाग द्वारा उस प्रदेश की राजधानी में पहली बार आगमन पर स्वागत के लिए देश के मुख्य न्यायाधीश की तस्वीरों वाले बड़े-बड़े होर्डिंग्स लगाकर धूमधाम से स्वागत करने से संबंधित। हालांकि कुछ समाचार एजेंसियों द्वारा इस कृत्य के प्रकाशन के बाद होर्डिंग्स को उतार दिया गया था। तीसरी घटना आती है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से 27 अगस्त 2018 को। पीटीआई ने बताया कि उत्तर प्रदेश के होमगार्ड के महानिदेशक पद पर पदासीन भारतीय पुलिस सेवा यानी कि आईपीएस के एक अधिकारी ने उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री श्री योगी आदित्यनाथ जी को अपने रिटायरमेंट के सात दिन पहले 23 अगस्त 2018 को अपने आधिकारिक लेटरहेड पर प्रस्ताव पेश करते हुए एक पत्र लिखा। 31 अगस्त को वे रिटायर हो रहे हैं और उनकी 2019 के लोकसभा चुनाव अभियान में माननीय मुख्यमंत्री जी की पार्टी के लिए सक्रिय रूप से योगदान करने की हार्दिक इच्छा है। अतः उन्हें प्रदेश में कोई चार रिक्त पदों में से एक पर उनके अध्यक्ष के बतौर नियुक्ति दे दी जाए। जिन पदों को उन्होंने अंडरलाइन किया, वे हैं वाइस चेयरमैन राज्य योजना आयोग, खादी ग्रामोद्योग बोर्ड, राज्य समाज कल्याण बोर्ड और राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अध्यक्ष का। उन्होंने प्रदेश के मुख्यमंत्री को अपने पत्र में याद दिलाते हुए अपनी नियुक्ति की गुहार का कारण भी बड़ी शालीन ईमानदारी से लिखा है और वह है, अगर उन्हें इनमें से किसी भी पद पर नियुक्त किया गया तो वे योगी आदित्यनाथ के प्रति सक्रिय रूप से योगदान करने की स्थिति में तो रहेंगे ही, क्योंकि इससे राज्य के सरकारी अतिथि गृहों में यात्रा के दौरान उन्हें सरकारी तौर पर ठहरने में मदद मिलेगी। उन्होंने मुख्यमंत्री जी के संगठन के साथ साथ इसके कार्यों की विचारधारा में पूर्ण विश्वास भी व्यक्त किया। जब उनके इस प्रस्ताव की खबर मीडिया में आई तो अधिकारी महोदय ने जोर देकर अपनी प्रतिक्रिया कुछ इस तरह से व्यक्त की कि उन्होंने कुछ भी गलत नहीं किया है। सतही तौर पर देखें तो तीनों घटनाएँ बेहद मामूली नजर आएँगी और आप पूछ सकते हैं कि क्या न्यायाधीश अथवा पुलिस अधिकारी संवैधानिक पद पर बैठे किसी नेता की तारीफ या उससे कोई अपनी गुहार नहीं कर सकते? क्या इन तीनों ही घटना से संबंधित हर व्यक्ति भारत का नागरिक नहीं है? और बराबरी और व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अपने नागरिक अधिकार के तहत चाहे वो न्यायाधीश या डीजीपी रैंक का एक पुलिस अधिकारी ही क्यों ना हो, किसी की तारीफ या आलोचना करने का संवैधानिक अधिकार तो रखता ही है। न्यायमूर्ति अथवा भारतीय पुलिस सेवा के अधिकारी होने के कारण उनके ये जनतांत्रिक अधिकार कम तो नहीं हो जाते। दलील दी जा सकती है कि देश के नागरिक और वोटर की हैसियत से न्यायमूर्ति और डीजीपी भी किसी न किसी राजनीतिक पार्टी के काम या विचारधारा से सहमत होकर ही राजनीतिक पार्टियों के ईवीएम पर छपे किसी रिजर्व सिंबल पर अपना वोट तो देते ही हैं। लेकिन सर्विस कंडक्ट रूल्स की बात नहीं करते हुए भी मैं आपका ध्यान एक आर्ग्यूमेंट अथवा एक तर्क की ओर लाना चाहूंगा, और वह है कि जब कोई नागरिक न्याय की कुर्सी पर बैठा होता है तो कई बार उसे अपनी पसंद के नेता या राजनीतिक पार्टी, यहाँ तक कि रूल ऑफ लॉ के तहत अपनी सरकार या लॉ मेकर्स के खिलाफ भी फैसला करना पड़ सकता है। और यही कारण है कि लोकतंत्र में न्यायपालिका और पुलिस के कार्यों को सरकार से संवैधानिक आज़ादी दी गई है। कम से कम न्यायपालिका को सरकार का अंग इसलिए नहीं माना जाता कि वो सरकार और उसके मुखिया के खिलाफ भी फैसला दे सकती है। जहां तक नौकरशाहों का प्रश्न है तो ये बात आपको भी स्पष्ट होनी चाहिए कि वे सरकार के ही अंग हैं, मगर एक मील के पत्थर के समान साबित हो जाने वाले सुप्रीम कोर्ट के दो न्यायमूर्तियों की खंडपीठ के एक फैसले में उनकी ड्यूटीज़ कैरी आउट करने की स्थिति को एकदम स्पष्ट किया गया है। अक्टूबर थर्टियथ 2013 को दिए गए अपने जजमेंट में न्यायाधीशों की उस खंडपीठ ने लिखा है कि नौकरशाहों को अपने पॉलिटिकल मास्टर्स द्वारा दिए गए मौखिक आदेशों पर कार्य नहीं करना चाहिए। आपके मन में प्रश्न उठता होगा कि आखिर इस आदेश की आवश्यकता क्यों आन पड़ी? तो इस ऐतिहासिक फैसले का कारण था पूर्व कैबिनेट सचिव टी एस आर सुब्रमण्यम के नेतृत्व में 83 सेवानिवृत्त नौकरशाहों द्वारा दायर पीआईएल, जिसमें शामिल थे अमेरिका में पूर्व भारतीय राजदूत मिस्टर हुसैन, पूर्व मुख्य निर्वाचन आयुक्त एन गोपाला स्वामी, पूर्व चुनाव आयुक्त टी एस कृष्णमूर्ति, पूर्व आईपीएस अधिकारी वेद प्रकाश मारवाह और पूर्व सीबीआई निदेशक श्री जोगिंदर सिंह और डी आर कार्तिकेयन। इन सभी ने अपनी पीआईएल में नौकरशाहों को राजनीतिक हस्तक्षेप से इंसुलेट करने के लिए डायरेक्शन की मांग की थी। अब यहाँ तक बात चली है तो आपको याद दिला दूँ, हो सकता है आप में से कुछ को याद भी होगा। हरियाणा के 1991 कैडर के बहुचर्चित नौकरशाह श्री अशोक खेमका जी का केस। सरकारी जमीनों से संबंधित कई मामलों में उनके द्वारा की गई जांचों के कारण गंभीर खुलासे हुए थे और उसका पुरस्कार उन्हें मिला 24 वर्षों में इक्यावन ट्रांसफर्स के रूप में। 2014 के बाद उनका नाम सुनने में नहीं आया है, कोई तो कारण होगा। खैर, नौकरशाहों को राजनीतिक हस्तक्षेप से बचाने के लिए न्यायमूर्ति श्री के एस राधाकृष्णन की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा कि राजनीतिज्ञों द्वारा नौकरशाहों के खिलाफ पोस्टिंग, ट्रांसफर्स और डिसिप्लिनरी एक्शंस को कंट्रोल करने के लिए कानून लाना ही होगा और इसके लिए उन्होंने एक निश्चित कार्यकाल का सुझाव देते हुए केंद्र और राज्य स्तर पर सिविल सेवा बोर्ड के गठन की रिकमेंडेशन दी। सर्वोच्च न्यायालय के इस फैसले के बाद याचिकाकर्ता पूर्व central cabinet secretary Shri T S R Subramaniam ने कहा, यह एक ऐतिहासिक निर्णय है जिससे ये स्पष्ट हो चुका है कि सरकारी कर्मचारी पॉलिटिकल मास्टर्स के निजी नौकर नहीं हैं। उत्तर प्रदेश के पूर्व डीजीपी श्री प्रकाश सिंह द्वारा पुलिस सुधारों से संबंधित अपनी रिपोर्ट में सुझाए वरिष्ठ पुलिस अधिकारियों के निश्चित कार्यकाल देने की अपनी दलील को याद दिलाते हुए अपनी टिप्पणी में कहा, सर्वोच्च न्यायालय का यह फैसला नौकरशाही के कामकाज की स्वतंत्रता और आज़ादी देने में एक लंबा सफर तय करेंगे। यह और बात है कि सर्वोच्च न्यायालय का यह आदेश निर्देश भी हजारों फैसलों की भांति आज समय की धूल के बने एवरेस्ट के नीचे कहीं दब गया है या दबा दिया गया है। स्पष्ट है कि अब वह ना तो किसी को याद है और न ही कोई उसे याद करना चाहता है। मगर संविधान का आदर करने वालों के मन में परेशानी उपजती है एक प्रश्न से, और वह है, न्याय व्यवस्था में जनता का यदि भरोसा डिगा तो क्या होगा? डेमोक्रेसी में जुडिशरी और एग्जीक्यूटिव के ऊपर लोक सत्ता और संविधान के रखवाले जनप्रतिनिधियों से ऊपर भले ही ना हो, पर आज़ाद ज़रूर होना चाहिए, तभी न्याय की व्यवस्था में जनता का भरोसा बना रह सकता है। और जब तक ये भरोसा बना रहता है, तब तक जनता न्याय की तलाश में पुलिस प्रशासन और नौकरशाही के ज़रिए प्रदेश और देश की अदालतों तक जाती रहेगी। जिस दिन इस विश्वास की इबारत की एक भी मात्रा मिट जाएगी या मिटाई जाने लगेगी, इतिहास गवाह है इस बात का कि जहां जहां और जब जब नागरिकों का ये भरोसा दरकने लगा है, लोग अपने अपने तरीके से और नज़रिए से खुद ही न्याय करने लगे हैं। आज आपको दुनिया के कई देशों में इस तरह की अराजकता फैली नज़र आती है और वहाँ अदालतें नहीं, बल्कि विजिलेंटी ऑर्गेनाइजेशन, मिलिशिया और अपराधियों के गिरोह फैसला करते हैं। ज़्यादातर मामलों में ये क्रूर, हिंसात्मक फैसले सड़क पर ही किए जाते हैं। इसका आप क्या अर्थ लगाते हैं? क्या ऐसा होने की संभावना आपको दिखती है या ऑलरेडी हमारे देश में ये संभावना बन गई है? क्या इसकी गति कम अथवा ज़्यादा होती नज़र आ रही है? इस बात पर और इसके आगे आप विचार करिए। मैं आपको छोड़ जाता हूं इन प्रश्नों के साथ। आप मेरी बातों में न जाकर अपनी आत्मा से वाद विवाद करिए, अपनी आत्मा और मन से उनका उत्तर पाकर अपना एक स्वतंत्र निर्णय बनाइए। अपनी वाणी को विराम देने से पहले हमेशा की तरह रिमाइंड कर दूं कि हर मंगलवार शुक्रवार की शाम को एक बार फिर मिलेंगे DialogueWithProfNirmalGupta में और बात करेंगे एक Contemporary Issue पर, आज के राजनीतिक परिदृश्य को सामने रखकर, बिना किसी पार्टी या विचारधारा से प्रभावित हुए बिना। मैं दिल की गहराइयों से यह उम्मीद, विश्वास और एक्सपेक्टेशन के साथ कि आप आज की चर्चा पर अपने परिवार और साथियों के साथ विचार करेंगे, अपना स्वतंत्र निर्णय बनाएंगे और भारत के पवित्र संविधान के प्रति सच्ची श्रद्धा और राष्ट्रभूमि में जनतंत्र की स्थापना और प्रसार के महान प्रयास में अपना योगदान करने की बात सोचेंगे। शुक्रिया कहते हुए आप सभी सुनने वालों से विदा लेता हूँ। शुभ रात्रि, शब खैर एंड गुड नाइट। जय हिंद।